Hello and welcome back my dear students, आप सबों को फिर से अपना यूट्यूब चैनल Maa asha e s point में स्वागत है। My dear students, आज की क्लास में मैं आपको 12th Hindi के मुहावरे से कि जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे गए हैं Bihar board exam में हिंदी में, सभी को एक्सप्लेन करने वाले हैं इस वीडियो में। देखिए, आपका जो Bihar board exam लेता है हिंदी का, उसमें 50 ऑब्जेक्टिव जो रहता, 50 नंबर का रहता आपके बुक से और 50 रहता है आपके व्याकरण से। इसलिए व्याकरण को भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अगर आप, अ, 90 प्लस करना चाहते हैं या 100 का 100 लाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको दोनों पढ़ना पड़ेगा, बुक भी और व्याकरण भी। इसलिए हमने इस वीडियो में सिर्फ मुहावरे, जितने भी मुहावरे दिए हैं ना, सबको, अ, इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि ये मुहावरे से प्रत्येक साल 4 से 5 नंबर, 5 6 7 भी हो, हो जाता है, 7 नंबर तक भी पूछा जाता है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे। तो प्रथम क्वेश्चन क्या है, और देखिए आप अपने कॉपी कलम के साथ बैठेंगे और इसका जो है ना आंसर आप खुद पहले लिखेंगे, उसके बाद फिर इससे मिलाएंगे कि आपका कितना सही हो रहा है, और आप हमें कमेंट में बताएंगे कि सर मेरा इतना सही हुआ है। तो चलिए प्रथम क्वेश्चन क्या है, देखिए ये 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है कि दाने दाने को तरसना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। तो क्या होगा इसका आंसर, भुखमरी की स्थिति, कंजूस होना, लाचार होना या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या होगा इसका बताइए, तो भुखमरी की स्थिति, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाक का क्या है, नाक काटना मुहावरे का अर्थ, नाक काटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, नाक काटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, जल्दी आप हमें कमेंट में बताएंगे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, अपमानित होना या कमजोर होना या निर्धन होना या गुस्सा होना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, अपमानित होना। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साग सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। तो इसका क्या होगा आंसर, झूठ बोलकर ठगना या लालच देना या डराना या व्यर्थ की बातें। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लालच देना। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपसे बात होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, आपसे बात होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, घर से बाहर हो जाना या भला बुरा न समझना या बहुत क्रोधित होना या व्यर्थ की बातें करना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बहुत क्रोधित होना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, हार मानना, योगा करना, अभिवादन करना या लज्जित होना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हार मानना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपना उल्लू सीधा करना मुहावरा का अर्थ क्या होगा, अपना उल्लू सीधा करना मुहावरा का अर्थ क्या होगा, चापलूसी करना, अपना काम निकालना, चालाकी करना या मूर्ख बनाना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना काम निकालना।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अक्ल का अंधा मुहावरे का अर्थ क्या है? अक्ल का अंधा मुहावरे का अर्थ क्या है? दृष्टिहीन होना या मूर्ख होना या ला क्या है चालाक होना या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मूर्ख होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खून पसीना एक करना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? खून पसीना एक करना मुहावरे का अर्थ आ, होगा युद्ध करना या बहुत परिश्रम करना या उल्टा काम करना, बहुत क्रोधित होना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काट मारना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? काट मारना मुहावरे का अर्थ स्तब्ध रहना, चोट लगना या हताश होना या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, स्तब्ध रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईद का चांद होना मुहावरा का अर्थ क्या होगा? ईद का चांद होना मुहावरा का अर्थ नहीं आना, गायब हो जाना, बहुत दिनों पर दिखना दिखना या परेशान होना। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा सी, बहुत दिनों पर दिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंधे की लकड़ी मुहावरे का अर्थ क्या होगा? अंधे की लकड़ी मुहावरे का अर्थ क्या होगा? एकमात्र सहारा, बिल्कुल असहाय होना या लकड़ी के सहारे चलना या कमजोर होना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, एकमात्र सहारा होना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईंट से ईंट बजाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? ईंट से ईंट बजाना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा अनहोनी होना या विनाश होना या विकास करना या लड़ाई करना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपने पेड़ों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? अपना पेड़ों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? दूर जाना या स्वावलंबी होना या प्रिय होना या सुंदर होना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वावलंबी होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आसमान टूटना मुहावरे का अर्थ है। आसमान टूटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? आ, कष्ट होना या अचानक मुसीबत आना या दुर्लभ होना या दुखी होना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आ, अचानक मुसीबत आना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घाट घाट का पानी पीना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? इसका आ, प्यास लगना या बहुत अनुभवी होना या मूर्ख होना या अनपढ़ होना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बहुत अनुभवी होना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि त्राही त्राही करना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? त्राही त्राही करना मुहावरे का अर्थ होगा बहुत दुखी या रोना या नाराज होना या क्रोध करना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बहुत दुखी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गाल बजाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? गाल बजाना मुहावरे का अर्थ होगा डींग हाँकना, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खिल्ली उड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? खिल्ली उड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो खिल्ली उड़ाना मुहावरे का अर्थ होगा व्यंग करना या जलना या घृणा करना या ईर्ष्या करना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, व्यंग करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लकीर का फकीर होना, इसका आ, क्या होगा? इसका परंपरावादी होना या लंबा होना या फकीर होना या आधुनिक होना। तो लकीर का फकीर होना यानी कि परंपरावादी होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छठी का दूध याद आना, छठी का दूध याद आना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? प्रिय होना या अत्यधिक कठिन होना या उल्लासपूर्ण दिन या उत्साहपूर्ण दिन। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, अत्यधिक कठिन होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पराधीन सपने हूँ सुख नहीं, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पराधीनता में दुख नहीं, पराधीनता सुख देती है, पराधीनता अभिशाप है या सपने सुखदायक होते हैं। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सी, पराधीनता अभिशाप है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाथ कंगन को आरसी क्या है? तो क्या होगा? हाथ में कंगन सुंदर लगन लगता है या हाथ में कंगन नहीं पहनना चाहिए या हाथ में कंगन पहनना चाहिए या प्रत्यक्ष के लिए प्रमाण की आवश्यकता। इसका जो करेक्ट आंसर हो, होगा वो होगा प्रत्यक्ष के लिए प्रमाण की आवश्यकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिन जिन ढूंढा तिन पाइयाँ, तो इसका जो है ना आंसर क्या होगा? कठिन परिश्रम से लक्ष्य मिलता है या भोरे गहरे तैरते हैं या भोरे ऊपर दौड़ते हैं या भोरे डूबते नहीं हैं। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, कठिन परिश्रम से लक्ष्य मिलता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आध जल गगरी छलकत जाए, मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा? गगरी भरी हुई होनी चाहिए या अच्छा व्यक्ति अधिक प्रदर्शन करता है या गगरी आधी भरी होनी चाहिए या बड़े लोग अधिक प्रदर्शन करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओझा ओछा व्यक्ति अधिक प्रदर्शन करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाच न जाने आंगन टेढ़ा, मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा काम न जानना और बहाना बनाना, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोहे के चने चबाना, मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो क्या होगा? लोहे के चने नहीं होते या हरे सूखे चने दबाए जा सकते हैं या आगे भूख मर जाएगी या कठिन परिश्रम करना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आ, कठिन परिश्रम करना, कठिन परिश्रम करना इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक पंथ दो कार्य का अर्थ, एक पंथ दो कार्य का अर्थ क्या होगा? एक उपाय से दो कार्य सिद्ध करना या त्रि में त्रिमुहानी या द्विमुहानी या एक रास्ता एक काम। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, आ, एक उपाय से दो काम सिद्ध करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तीन तेरह होना का अर्थ क्या होगा? तीन तेरह होना का अर्थ क्या होगा? दस तीन तेरह या बिखर जाना या एक पर तीन तेरह या संकट आ जाना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आ, बिखर जाना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपना उल्लू सीधा करना का अर्थ क्या होगा? अपना उल्लू सीधा करना का अर्थ होगा अपना काम निकालना या उल्लू उड़ाना या उल्लू को दाना चुगाना या बेवकूफ़ी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, अपना काम निकालना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपने गांवों में कुल्हाड़ी मारना का अर्थ क्या होगा? अपने गांवों में कुल्हाड़ी मारना का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा जानबूझकर अपना नुकसान करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनाना का अर्थ क्या होगा? मुंह में लड्डू रखना या अपना निंदा अपना करना या अपनी प्रशंसा आप, आप करना या स्वयं लड्डू खाना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आ, अपनी प्रशंसा आप करना, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आठ आठ आंसू रोना का अर्थ क्या होगा? आठ आठ आंसू रोने का जो अर्थ होगा आ, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा खूब रोना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एड़ी चोटी का पसीना एक करना का अर्थ क्या होगा? एड़ी चोटी का पसीना करने का अर्थ होगा कि कठिन परिश्रम करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कच्चा मिठ्ठा सॉरी कच्चा चिट्ठा खोलना का अर्थ क्या होगा? तो चिट्ठी फाड़ना या भंडाफोड़ करना या लिफाफा खोलना या लिफाफेबाजी करना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आ, बी, भंडाफोड़ करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काम तमाम करना का अर्थ क्या होगा? काम तमाम करना का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा मार डालना, मतलब काम तमाम करना मतलब मार डालना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कलम तोड़ना का अर्थ क्या होगा? कलम तोड़ना का अर्थ क्या होगा? कि कलम तोड़ देना या कल नहीं टूटी या दवा फूटी या खूब बढ़िया लिखना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा खूब बढ़िया लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कफन सिर से बांधना का अर्थ क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा मारने को तैयार होना या मारने के लिए तैयार करना या कफन खरीदना या कफन बेचना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, मारने को तैयार होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कलई खुलना का अर्थ क्या होगा? कलई खुलना का अर्थ होगा हाथ टूटना या भेद प्रकट होना या हाथ की पट्टी खुलना या कलाई टूटना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भेद प्रकट होना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घुटना टेकना का अर्थ क्या होगा? घुटना टेकना का अर्थ क्या होगा? तो घुटना टूटना या टूट घुटना जकड़ना या हाथ मारना या ठेहुना टूटना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आ, हार मानना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चार चांद लगाना का अर्थ क्या होगा? चार चांद लगाना का अर्थ होगा प्रतिष्ठा बढ़ाना, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राण पखेरु उड़ाना का अर्थ क्या होगा? प्राण पखेरु उड़ाना का अर्थ क्या होगा? मार, मर जाना, डर जाना या धक्का लगना या भारी विपत्ति आना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, मार जाना, मर जाना। प्राण पखेरु उड़ना का मतलब मर जाना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी चुराना का अर्थ क्या है? दिल चुरा लेना, किसी काम में आ, से भागना या दिल हर लेना या प्यार हो जाना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आ, किसी काम से भागना। आ, कहते हैं कि का बरखा जब कृषि सुखाने का अर्थ क्या होगा? का वर्षा बरखा जब कृषि सुखाने का अर्थ होगा कि काम बिगड़ने पर सहायता व्यर्थ है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छाती पर मूंग दलना का अर्थ क्या होगा? तो छाती फाड़ना या मूंग के दाने निकलना या छाती पर चढ़ना या तंग करना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तंग करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुदड़ी का लाल का अर्थ क्या होगा? गुदड़ी का लाल का अर्थ होगा निर्धन परिवार में गुनी का जन्म होना, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिए तले अंधेरा का अर्थ क्या होगा? तो दिए तले अंधेरा का जो अर्थ होगा वो होगा अपने दोष स्वयं न देखना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है लोहे के चने चबाना का अर्थ क्या होगा? तो कठिन परिश्रम करना या लोहे के चने नहीं होते या लोहा नहीं चबाया जाता या इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कठिन परिश्रम करना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आग में घी डालना का अर्थ क्या होगा? आग में घी डालना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा किसी के क्रोध को भड़काना, मतलब और उसको क्रोध दिलाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दांत खट्टे करना, दांत खट्टे करना का जो आंसर क्या होगा? जीत जाना या दांत शिव शिवाना या पराजित करना या इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पराजित करना, दांत खट्टे करना मतलब पराजित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दांत काटी रोटी होना मुहावरे का अर्थ स्पष्ट करें। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा मित्रता होना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अक्ल पर पत्थर पड़ना का अर्थ क्या होगा? अक्ल पर पत्थर पड़ना का अर्थ हो जाएगा बुद्धि प्रकट होना, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीठ दिखाना मुहावरा का अर्थ क्या होगा? हार देना या हार कर भाग जाना या साथ देना या मर जाना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हार कर भाग जाना, हार कर भाग जाना, हार कर भाग जाना। अब करेक्ट आंसर, अब आगे क्वेश्चन है कि हाथ मलना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? हाथ मलना मुहावरे का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा पछताना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कान देना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो कान देना मुहावरे का अर्थ होगा ध्यान देना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घी के दिए जलाना मुहावरा का अर्थ क्या होगा? घी के दिए जलाना मुहावरा का अर्थ क्या होगा? तो आनंद मनाना या रोशनी करना या मन चंचल होना या दिवाली मनाना, तो इसका करेक्ट आंसर होगा आनंद मनाना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिकारी, शिकार होना का अर्थ क्या होगा? शिकार होना का जो अर्थ होगा, शेर शिकारी का शिकार हो गया, या शिकार करना सभी को नहीं आता, या शिकार कैसा है, या शिकार होकर चले। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा शेर शिकारी का शिकार हो गया, मतलब शिकार होना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिकार करना का अर्थ क्या होगा? शिकार खरगोश का हुआ या शिकार करना, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा शिकार करना सभी शिकारियों को नहीं आता, मतलब शिकार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिर धुनना, सिर धुनना का क्या अर्थ होगा? तो सिर धुनना का जो अर्थ होगा वो होगा टिंडियों के दल ने खेती सफाचट कर दी, कर दी, अब सिर धुनने से कोई फायदा नहीं। इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंधा लगाना, कंधा लगाना का क्या अर्थ होगा? क्या इसका आंसर होगा? कंधा लगाना, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बेटियों की शादी में पूरा पूरा खानदान कंधा लगा देता है। कंधा लगाना, इसका क्या अर्थ होगा? मतलब कंधा चौड़ा है या कंधा मजबूत है या कंधा मुलायम है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, बेटियों की शादी में पूरा खानदान अपना कंधा लगा देता है ताकि उसका शादी हो जाए धूमधाम से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंटी मारना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो अंटी मारना मुहावरे का अर्थ होगा चाल चलना, बीस का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अन्न लगना मुहावरे का अर्थ क्या है? अन्न लगना मुहावरे का अर्थ होगा आ, अनाज मिलना, आ, मिलना या स्वस्थ रहना या अनाज खाना या भूख मिटाना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आ, स्वस्थ रहना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो दिन का मेहमान मुहावरे का अर्थ क्या है? दो दिन में का मेहमान मुहावरे का अर्थ क्या होगा? कि जल्द मरने वाला, नहीं कहते हैं कि मात्र दो ही दिन बचा है, दो दिन का मेहमान है, तब तक खिला पिला दो, अब तो चलिए जाएगा, तो क्या होगा? जल्द मरने वाला। अब ईंट का जवाब पत्थर से देना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? ईंट का जवाब पत्थर से देना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तो किसी की दुष्टता का करारा जवाब देना या पिटना या ईंट चलाना या झगड़ा करना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, किसी की दुष्टता का करारा जवाब देना। तो माय डियर स्टूडेंट्स, हमने सभी मुहावरे का एक्सप्लेन कर दिए हैं। आपको ये वीडियो कैसे लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को भी दबाएं। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक जय हिंद।